Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ क्लास 12th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है which is kaleidoscope, उसके ड्रामा नंबर 2 broken images की आज कवर करने वाली हूँ मैं summary. So let's begin with our summary. The play Broken Images by Girish Karnad starts in a television studio with a large plasma screen on one side and a chair and a table on the other. तो ये जो पूरा प्ले है जिसका नाम है broken images, इसको किसने लिखा है? गिरीश कर्नाड साहब ने लिखा है। ये बहुत बड़े प्ले राइट हैं, एक्टर भी हैं, मूवीज़ में भी आ चुके हैं। तो जब प्ले शुरू होता है तो इस तरीके से शुरू होता है कि एक टेलीविज़न स्टूडियो का सेटअप दिखाया गया है जहाँ पे एक बड़ी सी प्लाज्मा स्क्रीन लगी हुई है, जैसे टीवी स्टूडियो में रहती है ना वो, जिसके सा-, एक तरफ सामने प्लाज्मा स्क्रीन है और इस तरफ टेबल और चेयर रखी हुई है। हमारी स्टोरी, हमारे प्ले की जो प्रोटैगनिस्ट है यानी जो मेन कैरेक्टर है जिसका नाम है मंजुला नायक, वो अंदर आती हैं स्टेज पर क्योंकि उन्हीं का इंटरव्यू होने वाला है इस टेलीविज़न स्टूडियो में। वो आती हैं और अपनी चेयर पर बैठ जाती हैं। वो अपना लेपल माइक जो लगा रहता है वो एडजस्ट करती है, चेक करती है एंड सारे इंस्ट्रक्शन सुनती है अपने स्पीकर में, अपने हेडफोन में, जो वहाँ से सामने जो, अ, टीवी, श्री टीवी चैनल का जो वहाँ पे, अ, जो असिस्टेंट है रज़ा नाम का, उस, उसका नाम रज़ा है, वो सब मैम को इंस्ट्रक्शंस दे रहा है मंजुला नायक को कि ऐसे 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 करना है, ऐसे बैठना है। तो सारे इंस्ट्रक्शन सुन रही है एंड जो वहाँ से बंदा स्पीकर है, बोल, जो भी वहाँ से बोल रहा है उसको वो बता रही है कि ठीक है जो भी मेरी स्पीच है वो 10 मिनट से ज़्यादा की नहीं होगी। और फाइनली अब टाइम हो आ गया है लाइव जाने का, यानी ऑडियंस अब मंजुला नायक को टीवी पर देख पाएगी। Okay, The announcer appears on the screen and introduces Manjula to viewers of the Shri TV channel. तो अब जो मेन अनाउंसर है, यानी कि जो अब टीवी चैनल पे बंदा है जो अनाउंस करने वाला है कि अरे अब मंजुला नायक आने वाली है, वो आता है स्क्रीन पर और मंजुला नायक को इंट्रोड्यूस कराता है सारे व्यूअर्स को, यानी सारे दर्शकों को श्री टीवी टीवी के चैनल पर। मंजुला वो बताता है मंजुला नायक एक इंग्लिश लेक्चरार थी और उनकी तारीफ में बहुत सारे पुल बांधते हैं। बेसिकली मंजू ना, <clears throat> Manjula नायक एक लेक्चरार थी कॉलेज में और एक काफ़ी जानी मानी कन्नड़ा, कन्नड़ा यानी कन्नड़ लैंग्वेज जो होती है उस लैंग्वेज की शॉर्ट स्टोरी राइटर भी हैं, काफ़ी रिनाउंड है, काफ़ी फेमस हैं। उनकी पहली नॉवल जिसका नाम है the river has no memories, जो कि इंग्लिश में लिखी गई है। तो वैसे तो ये कई सारी नॉवेल्स, शॉर्ट स्टोरीज लिख चुकी है, लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज में इन्होंने पहली बार एक नॉवल लिखी है जिसका नाम है the river has no memories. ये जो इनकी किताब है, इन्होंने जैसे पूरी दुनिया में भड़कंप मचा दिया हो, इतनी बिकी उनकी किताब, इतनी पसंद करी लोगों ने कि आज इनको श्री टीवी चैनल पर इनका क्या है, एक इंटरव्यू है।
मंजुला जैसे ही स्क्रीन पर आती है वो स्टार्ट्स करती है लाइट मोड पर, बताती है कि ऑफिशियली जो उनका नाम है वो है मंजुला मूर्ति, क्योंकि ऑब्वियसली इनकी मैरिज हो चुकी है और इनके हस्बैंड का नाम था प्रमोद मूर्ति, तो ये अपने हस्बैंड का नाम लगाती है। लेकिन जब भी प्रोफेशनली बात आती है, जब ये किताब लिखती है तो ये अपना नाम मैरिज के पहले वाला ही नाम लिखती है, विच इज़ मंजुला नायक। क्यों? क्योंकि वो कहती है कि हंसते हंसते कहती है मैं अपने क्रिएटिव सेल्फ में अपनी खुद की आइडेंटिटी डालना चाहती हूँ। ओके, फिर वो आगे बोलती है कि सबसे पहले तो मैं उन दो क्वेश्चंस का आंसर करूंगी जो मुझसे रिपीटेडली लोग पूछते हैं। पहला क्वेश्चन वो कहती है कि लोग मुझसे ये पूछते हैं कि मैं क्यों एक कन्नड़ राइटर हूँ, यानी कन्नड़ लैंग्वेज में किताबें लिखती हूँ, और सडनली मैंने इंग्लिश लैंग्वेज में इस बार अपनी एक पहली नॉवल लिखी है जो कि बूम हो गई है, यानी बहुत सक्सेसफुल हो गई है। तो मंजुला कहती है कि ये जो स्टोरी है इंग्लिश में जो मैंने लिखी है वो मेरे अंदर से इंग्लिश में ही निकली, यानी मेरे अंदर से आया कि मुझे ये कहानी को इंग्लिश में लिखना चाहिए और इसीलिए मैंने ये पूरी नॉवल को इंग्लिश में लिखा। ये कोई कॉन्शियस डिसीजन नहीं था, यानी ये कोई सोच समझ के जाना बूझा जानबूझ के मैंने कोई ऐसा नहीं लिखा कि चलो इस अब अगली नॉवल तो मैं इंग्लिश में लिखूंगी, ऐसा नहीं, मेरे अंदर से आया कि मुझे इंग्लिश में लिखना चाहिए। वो लोगों को हिट बैक करती है, यानी अपने सवालों से, अपने जवाबों से लोगों को हिट बैक करती है, उन लोगों को जिन जो लोग उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, यानी नीचा दिखा रहे हैं कि तुमने अपनी मातृभाषा कन्नड़ लैंग्वेज को छोड़ के अंग्रेज़ों की भाषा में लिखा है। तो वो कहती है तो क्या हुआ, उसने लोगों को लिखा, उसने लोगों को कहा कि भाई मैंने कोई अपनी मातृभाषा को त्याग नहीं दिया है पैसों के लिए, क्योंकि उसकी किताब के लिए उसको बहुत पैसे मिले। तो उसने बताया कि बड़े-बड़े लोगों ने मुझसे बोला है कि आपने बहुत अच्छी लिखी है। इनफैक्ट उसने ये भी बताया कि मैं मेरी मेरी जो ये बुक इंग्लिश की है वो ब्रिटिश पब्लिशर्स ने मार्केट्स में पब्लिश करी है और उन लोगों ने मुझे क्लियरली बोला कि your novel has a genuine Indian feel, कि तुम्हारी नॉवल में बिल्कुल इंडियन फील आ रहा है। ऐसे कई सारे इंडियन राइटर्स हैं जिन लोगों ने इंग्लिश में लिखा है, लेकिन उन लोगों ने वो इंग्लिश टच दे दिया है उन नॉवेल्स में, तो यहाँ के जो रीडर्स हैं, इंग्लिश रीडर्स हैं, उनको कोई फ़र्क ही नहीं दिखता। लेकिन तुम्हारी जो नॉवेल है उसमें ऑथेंटिक इंडियन टेस्ट आ रहा है, इंडियन फील आ रहा है, तो यहाँ के जो रीडर्स उनको पढ़ने में अच्छा लग रहा है। तो कहती है मैंने अपनी मातृभाषा को कोई छोड़ा नहीं है, मैंने अभी भी इंडियन टच ही दिया है अपनी नॉवल को। फिर जो सेकंड सवाल उससे हमेशा पूछा जाता है वो ये है, वो उसकी किताब के बारे में होता है और पूछते हैं लोग कि आप मंजुला नायक तो इतनी स्ट्रॉन्ग और एक्टिव लेडी दिखती हो, फिर कैसे आपने एक ऐसे व्यक्ति के बारे में इस पूरी नॉवल में लिखा है जो ता उम्र एक व्हील चेयर पर रह गई। यानी मंजुला की बुक में एक ऐसा कैरेक्टर था जो ऑल टाइम व्हील चेयर पर रहती थी, उसको बीमारी थी, वो चल फिर नहीं पाती थी। तो एक बीमार इंसान जो ऑल टाइम व्हील चेयर पे बैठा है तो उसके इन, इन, अंदर कितना इमोशनल कॉन्फ्लिक्ट होगा, कितनी इमोशनल सेंसिटिव चीज़ है। तो इतनी सेंसिटिव चीज़ को लोग पूछ रहे थे कि इतनी सेंसिटिव चीज़ को आपने अपनी नॉवल में कैसे मेंशन किया, जबकि आपका खुद का कैरेक्टर तो कितना ऑपोजिट है, आप कितने एनर्जेटिक हो, एक्टिव हो, ऑल दीज थिंग्स। तो इस क्वेश्चन का आंसर वो देती है कि मैं पूरी तरीके से अपनी छोटी बहन मालिनी की आभारी हूँ। क्यों? क्योंकि जो मेरी माल, बहन मालिनी थी, छोटी बहन, वो फिजिकली चैलेंज थी, उसको एक मेनिंगोमाइसोलाइसील नाम की बीमारी थी जिसमें ऊपर का हिस्सा शरीर का तो सही होता है लेकिन कमर से नीचे का जो हिस्सा होता है वो कम्प्लीटली पैरालाइज होता है, वो वो किसी काम का नहीं होता वो पैर। तो वो व्हील चेयर पे उसने पूरी उम्र निकाल दी। तो कहती है कि जब पहले तो वो मेरे पेरेंट्स के साथ रहती थी, लेकिन फिर जब मेरे पेरेंट्स की डेथ हो गई तो मैंने उसको अपने घर बुला लिया जयनगर में, और मैंने छः साल तक उसकी सेवा करी, उसकी केयर टेक करी जब तक उसकी डेथ ना हुई। कहती है कि मेरा कोई बच्चा नहीं है, मैं चाइल्डलेस हूँ, इसलिए मेरी छोटी बहन मेरे बच्चे की तरह ही थी, तो मुझे बहुत अच्छे से पता है कि एक फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स, इश्यूज, इमोशनल बैटल्स होते हैं। तो इस वजह से मेरी नॉवल में मैंने कैरेक्टर अपनी बहन का लिया है और वही ओरिजिनल कैरेक्टर है मेरी लाइफ का। बाकी मेरी नॉवल में जो भी कैरेक्टर्स हैं वो फिक्शनल है, यानी काल्पनिक है, लेकिन जो मेरी बहन वाला कैरेक्टर है वो ओरिजिनल मेरी लाइफ से ही लिया गया है। फिर अपनी स्पीच जब उसने फिनिश करी और मंजुला बस जब वहाँ से निकलने ही वाली थी, तभी उसने नोटिस किया कि प्लाज्मा स्क्रीन पर, क्योंकि जब वो लाइव बात कर रही थी तो स्क्रीन पर लोग उसको भी देख पा रहे थे। अब जब शो ख़त्म तो वहाँ पे एक पिक्चर चलने वाली थी कन्नड़ लैंग्वेज में जो कि चली ही नहीं। मंजुला जब गई तो मंजुला ने देखा कि स्क्रीन पर अभी भी वो दिख रही है। उसने अपने लेपल लेपल माइक में चेक किया और पूछा कि भाई अभी भी मैं लाइव हूँ, यानी दर्शकों को मैं अभी भी दिख रही हूँ क्या, मेरी तो स्पीच ख़त्म। तो वहाँ से कोई आवाज़ नहीं आई। लेकिन फिर जब वो वहाँ से जाने लगी तो स्क्रीन में मंजुला ही दिख रही थी और वो उससे कहती है कि मैं तुम ही तो हूँ। कहती है कि तुम इस वक्त खड़ी हो और मैं चेयर पर बैठी हूँ, अगर हम लाइव होते तो मैं भी तुम्हें खड़ी दिखती स्क्रीन पर, लेकिन मैं बैठी हुई हूँ। तो बेसिकली स्क्रीन पर मंजुला खुद को देख रही थी और वो उसका इनर कॉन्शियस है, यानी वो मानो अपनी अंतरात्मा से बात कर रही थी उस वक्त। उसको बेचारी को समझ में नहीं आ रहा था, वो कंफ्यूज हो गई थी कि आखिर हो क्या रहा है, ये कैसे मेरा कॉन्शियस मुझसे बात कर रहा है। जो इमेज थी सामने मंजुला की ही, वो मंजुला से कई सारे क्वेश्चन पूछती है, जैसे कि उसका जो घर था कोरामंगला में, उसके बारे में पूछती है। इमेज उससे पूछती है कि तुम कोरामंगला में वहाँ क्यों नहीं जाकर शिफ्ट हो गई जहाँ पर तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारी बहन रहते थे, वो तो कितना बड़ा घर है, तुम इतने छोटे से घर जयनगर में क्यों रहती हो।
तो मंजुला ने आंसर दिया कि पहले आंसर दिया झूठा मूठा, कहती है कि इसलिए नहीं रहती क्यों, क्योंकि वो तो घर बहुत बड़ा है, उसकी मेंटेनेंस बहुत लगेगी और अगर उसको मेंटेन करना पड़ेगा तो मुझे अपना जॉब काम धाम सब छोड़ के अपनी माँ की तरह घर में ही रहना पड़ेगा, वो मैं नहीं कर सकती। लेकिन यहाँ उसका इनर कॉन्शियस उससे बात कर रहा था, वो सब कुछ भूल गई कि मैं कहाँ हूँ, कैसे हूँ, किस टीवी चैनल के स्टूडियो में, उसको कुछ समझ में नहीं आया। फिर उसने बोला कि नहीं, कोरामंगला के उस घर में मुझे नहीं रहना, क्यों, क्योंकि वहाँ तो मेरी छोटी बहन मालिनी रहती थी। कहीं ना कहीं हमेशा से एक इनसिक्योरिटी थी मंजुला के अंदर कि उसके जो पेरेंट्स थे वो मालिनी को शिफ्ट करके बैंगलोर ले गए, एक अच्छी जगह पर ले गए। वो बेचारी चल नहीं पाती थी तो उसके लिए एक इंग्लिश और मैथ्स का रिनाउंड टीचर घर आके उसको पढ़ाता था। मंजुला हमेशा कन्नड़ लैंग्वेज में बात करती रही, लेकिन मालिनी हमेशा सुपर्ब इंग्लिश लैंग्वेज में बात करती थी। यहाँ तक कि मंजुला का कहना यह था कि मेरी छोटी बहन मुझसे ज़्यादा लाइवली, एनर्जेटिक, हैप्पी, इंटेलिजेंट और स्मार्ट थी। कहीं ना कहीं उसको कहीं ना कहीं ये था कि इनफैक्ट लास्ट में जो उसके फादर डेथ के बाद पैसे भी छोड़कर गए तो वो यही बोलकर छोड़कर गए कि मालिनी की टेक केयर में ये पैसा काम आए। तो कहीं ना कहीं पेरेंट्स ने बहुत ही ना इंसाफ़ी करी मंजुला के साथ, जिसके वजह से उसके दिल में ये सब चीज़ें थी। तो ये सारी चीज़ें उसने इमेज को बताई। फिर इमेज ने उसके पति प्रमोद मूर्ति के बारे में उससे पूछा कि तुम लोग कैसे मिले एंड ऑल। तो उसने बताया इमेज को कि प्रमोद मुझसे ऐसे मिले थे कि प्रमोद ने दो लेटर भेजे थे, एक मुझे और दूसरा मेरी बहुत क्लोज फ्रेंड लूसी को, और उसने अंधेरे में तीर मारा था कि दोनों में से जो मान गई उससे मैं शादी कर लूँगा। लूसी ने तो लेटर फाड़ के मेरे हस्बैंड के मुंह पे फेंक दिया था, लेकिन मैंने वो एक्सेप्ट किया और फिर इस तरीके से हमारी शादी हुई। ऑल्सो जब मेरी छोटी बहन मालिनी मेरे घर में रहने आई तो मेरे हस्बैंड, भले ही वो व्हील चेयर पे थी मेरी छोटी बहन, मेरे हस्बैंड कहीं ना कहीं मेरी छोटी बहन से अट्रैक्ट हो गए और उनके काफ़ी क्लोज रिलेशनशिप्स डेवलप हो गए। और जब मेरी छोटी बहन मालिनी की डेथ हो गई उसके बाद मेरे हस्बैंड मुझे छोड़कर लॉस एंजलिस चले गए। और जब मेरी बुक का बुक जब मेरी लॉन्च हो रही थी यूएस में, जब मैं वहाँ तक गई, मुझे इनवाइट करा गया था, तो मेरे हस्बैंड वहीं थे पास में लॉस एंजलिस में, लेकिन उन्होंने मुझसे कुछ बात नहीं करी, सिर्फ मुझे मेल ड्रॉप कर दिया कि मैं नहीं आ सकता, मुझे छुट्टी नहीं मिल रही ऑफिस से। वो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर था। और झूठे मुंह ऐसा भी नहीं बोला मंजुला से कि चलो मैं नहीं आ पा रहा तो तुम मुझसे मिलने आ जाओ। तो इतनी डिफरेंसेस बढ़ गए हैं उसकी छोटी बहन की वजह से दोनों हस्बैंड वाइफ में। तो ये सारी चीज़ें मंजुला ने अपनी अपनी इमेज यानी अपने इनर कॉन्शियस, अपनी अंतरात्मा जो स्क्रीन पर थी उससे सब बातें अपनी शेयर करी। मंजुला सारे क्वेश्चंस को फ्रैंकली आंसर करती है इमेज से, और ये वो सारी बातें हैं जो वो डायरेक्टली ऑडियंस के सामने कभी भी नहीं बोल सकती है। ऑडियंस के सामने तो उसने वो दस मिनट की स्पीच दे दी जिसमें वो अपनी बहन की तारीफ़ कर रही थी, अपने पति की तारीफ़ कर रही थी, लेकिन अंदर से वो इन सब लोगों से खफा है। बेसिकली ये जो नॉवेल है जो मंजुला की बहुत अच्छी बिकी। ये नॉवल और किसी की नहीं बल्कि उसकी छोटी बहन मालिनी ने ही लिखी थी। उसकी डेथ के बाद मंजुला ने वो जो उसकी किताब थी वो चुरा ली और अपने नाम पर उस बुक को पब्लिश कर दिया, जो कि बहुत सुपरहिट हो गई मार्केट में। इसीलिए वो बनावटी एक स्पीच दे रही थी। वो तो कन्नड़ लैंग्वेज में थी, हमेशा राइटिंग करती थी, लेकिन उसकी बहन, उसके फ्रेंड सब कुछ इंग्लिश में बोलते थे। तो इसीलिए जब एक, जब इमेज ने पूछा था एक सवाल मंजुला से कि आपकी अगली इंग्लिश नॉवल कब आ रही है, तो उसने बोला एक जो मैंने लिखी है इनफ है, काफ़ी है। वो इसीलिए बोला था क्यों, क्योंकि वो इंग्लिश में अच्छा लिख ही नहीं सकती। उसको हमेशा से एक इनसिक्योरिटी थी अपनी बहन से लेके कि अरे वो इतना अच्छा इंग्लिश में लिखती है, तो उसने उसकी किताब चुरा के मार्केट में खुद का नाम देके बेच दी। लेकिन दूसरी कैसे लिखी, उसको इतनी अच्छी इंग्लिश आती ही नहीं, वो कन्नड़ लैंग्वेज की आ, मतलब राइटर थी। और कोरमंगला वाला जो घर था वहाँ पर भी वो इसलिए नहीं रहने गई क्योंकि आसपास में जो छोटे छोटे घर थे वो फॉरेन में रहने वाले एन आर <clears throat> जो एन आर आईज होते हैं उन लोगों ने इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से खरीद लिए। आसपास कोई कन्नड़ बात करने वाले लोग नहीं थे, तो इसलिए वो रहने ही नहीं गई उसको, कि उसको कन्नड़ लैंग्वेज पसंद थी, उस लैंग्वेज में लिखना पसंद था, इसलिए वो गई ही नहीं। ओके, आखिरी में मंजुला बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर होती है, गुस्सा करती है इमेज के ऊपर, और जैसे बहुत तूफान आ जाता है उसके गुस्से की वजह से। क्यों? क्योंकि इमेज जो है, जो उसकी अंतरात्मा, उससे वो सब सवाल पूछ रही थी जो कि प्राइवेट क्वेश्चन है उसकी लाइफ के, तो इसलिए वो बहुत गुस्सा हुई और इमेज से कहती कि तुम होती कौन हो मुझसे मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में क्वेश्चंस पूछने वाली, और मैं सब तुम्हें क्यों आंसर करूं। और इमेज जो होती है सामने स्माइल करती है और मंजुला सडनली चुप हो जाती है और काम हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो ये समझ चुकी होती है कि मैंने अपनी अंतरात्मा से वो सब बातें बोल दी जो शायद मैं ऑडियंस के सामने अपनी लाइफ में कभी भी नहीं बोल पाती। और यहाँ पर हमारा जो पूरा प्ले है वो होता है ख़त्म, पर्दा गिर जाता है। Okay, so this was all about our beautiful play. ये इसकी शॉर्ट समरी थी। आई होप आपको समरी अच्छे से समझ में आ गई होंगी। Other than this, do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.